Hello friends, welcome to GK Kraze. Friends, आपका आरआरबी NTPC Exam के लिए और एक शानदार Practice Test लेकर के आया हूं, जिसमें कि दोस्तों हम सिर्फ उसी तरह के सवाल डिस्कस करेंगे जिस तरह के सवाल आपके 28, 29 और 30 दिसंबर में जो हुआ था रेलवे का NTPC Exam, उसके जैसा ही मैंने सवाल लाया है। यही सवाल ही दोस्तों आपके एग्जाम में हूबहू पूछे जा सकते हैं, इसलिए video के अंत तक जरूर देखिएगा। और ये सारे क्वेश्चन का दोस्तों अगर आप pdf चाहते हैं, इसका अगर मॉक टेस्ट चाहते हैं तो आप हमारे telegram group को ज्वाइन कर लीजिएगा। ओके, आपके लिए नया telegram group बनाया गया है, इस video का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है। ओके, चलिए नेक्स्ट देखते हैं। तो दोस्तों पहला सवाल है, रेलवे बोर्ड के नए सीईओ और चेयरमैन के रूप में किसे चुना गया है? चलिए बताइए सही आंसर क्या होगा। दोस्तों सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, सुनीत शर्मा जी को चुना गया है। ऑप्शन डी इसका सही आंसर होगा। और इससे पहले कौन थे दोस्तों? विनोद कुमार यादव। ओके दोस्तों, नेक्स्ट सवाल देखते हैं। दोस्तों अगला सवाल है, प्रोटॉन का द्रव्यमान यानी दोस्तों मास ऑफ प्रोटॉन ये किसके समान होता है, किसका द्रव्यमान के समान होता है? दोस्तों सही आंसर हो जाएगा न्यूट्रॉन का द्रव्यमान के समान होता है। ओके, ऑप्शन ए इसका सही आंसर होगा। दोस्तों नेक्स्ट सवाल है, श्रीलंका का राष्ट्रपति कौन है? श्रीलंका का राष्ट्रपति कौन है? ऑप्शन डी इसका सही आंसर होगा Gotabaya Rajapaksa. Okay, option D सही आंसर होगा। और क्या आप मुझे बता सकते हैं जोको विडोडो ये किस देश के राष्ट्रपति हैं? चलिए बताइए। नेक्स्ट देखते हैं दोस्तों, निम्नलिखित में से किसका जीवन काल सबसे अधिक होता है? निम्नलिखित में से किसका जीवन काल सबसे अधिक होता है? आपके ऑप्शन में है दोस्तों कछुआ, ईगल, चीता, हाथी। सही आंसर हो जाएगा दोस्तों कछुआ का जीवन काल सबसे अधिक होता है। ओके, इसका जो जीवन काल है दोस्तों 150 वर्ष तक होता है, याद रखिएगा। दोस्तों नेक्स्ट है, विश्व खाद्य पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया? विश्व खाद्य पुरस्कार से दोस्तों रतन लाल जी को सम्मानित किया गया। ऑप्शन बी इसका सही आंसर होगा, रतन लाल जी, याद रखिए। दोस्तों नेक्स्ट सवाल है, उत्तर प्रदेश का राज्यपाल कौन है? चलिए बताइए, उत्तर प्रदेश के राज्यपाल कौन है? आनंदीबेन पटेल इसका सही आंसर होगा। दोस्तों नेक्स्ट सवाल है, इस बार अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस पर एक बहुत बड़ा कार्यक्रम अनुष्ठित किया गया था, वो दोस्तों किस शहर में किया गया था? दोस्तों सही आंसर होगा लेह शहर में, ऑप्शन ए इसका सही आंसर होगा। और दोस्तों ये भी आपको पता होगा 21 जून को अंतर्राष्ट्रीय योगा दिवस मनाया जाता है। दोस्तों नेक्स्ट सवाल है, विटामिन के का आविष्कारक कौन है? विटामिन के का आविष्कारक कौन है? दोस्तों सी आंसर इसका हो जाएगा हेनरिक डैम, ऑप्शन ए इसका सी आंसर होगा। नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट दोस्तों 108वीं भारतीय विज्ञान कांग्रेस 2021 में ये कहाँ अनुष्ठित होने वाला है? दोस्तों ये कहाँ अनुष्ठित होने वाला है? सही आंसर इसका होगा दोस्तों पुणे शहर में अनुष्ठित होने वाला है। और इसका थीम क्या रहेगा यहाँ पे देख लीजिए।
Science and technology for sustainable development with women empowerment. चलिए दोस्तों नेक्स्ट देखते हैं, अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस ये कब मनाया जाता है? अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस ये कब मनाया जाता है? दोस्तों इसका सही आंसर हो जाएगा सितंबर 8, ऑप्शन ए इसका सही आंसर होगा। और दोस्तों 2020 में जो अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस मनाया गया, वर्ल्ड लिटरेसी डे मनाया गया, इसका दोस्तों थीम क्या था? Literacy teaching and learning in Covid crisis and beyond. चलिए दोस्तों नेक्स्ट सवाल देखते हैं। नेक्स्ट दोस्तों आंध्र प्रदेश का लोक नृत्य कौन सा है? आंध्र प्रदेश का लोक नृत्य है कुचिपुड़ी, ऑप्शन बी इसका सही आंसर होगा। दोस्तों नेक्स्ट है किसे, दोस्तों नेक्स्ट सवाल है किसे 2020 का एबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया? आप सभी लोगों को पता होगा ये मैथमेटिक्स के फील्ड में दिया जाता है और दोस्तों इसको नोबेल प्राइज के बराबर माना जाता है। और इस साल दोस्तों किसे दिया गया? दोस्तों सी आंसर होगा उपयुक्त योनो, यानी ऑप्शन सी इसका सी आंसर होगा। यानी दोस्तों Gregory Margulis and Hillel Firstenberg को दिया गया है। ये दोनों को ठीक से याद रखिए, आगे के एग्जाम में जरूर पूछा जाएगा। दोस्तों आपके लिए एक बहुत ही बड़ी खुशखबरी है कि दोस्तों आपका आरआरबी NTPC Exam में करेंट अफेयर के जिस जिस टॉपिक से सवाल पूछे जा रहे हैं, उसके बाद दोस्तों साइंस के जिस जिस टॉपिक से सवाल पूछे जा रहे हैं, static GK, biology, chemistry, physics, सभी के दोस्तों जिस जिस टॉपिक से सवाल पूछे जा रहे हैं, सिर्फ उसी टॉपिक के क्वेश्चन आंसर हमारे GK KRAZE Application में डाल दिए गए हैं। अभी तुरंत जाइए दोस्तों, फुली अपडेटेड कंटेंट है, आज ही डाला गया है, सभी को पढ़ लीजिएगा दोस्तों। आपको 50 video देख करके जितना नॉलेज नहीं मिलेगा, बस एक ही एप्लीकेशन से सभी नॉलेज आपको मिल जाएगा। बस आपको GK KRAZE Application को Download करना है। इस video का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, नहीं तो आप GK KRAZE Application को प्ले स्टोर से भी Download कर सकते हैं। और मेरा दावा है दोस्तों, अगर आपका एग्जाम खत्म नहीं हुआ है, अगर आप GK KRAZE Application का सारा कंटेंट पढ़ करके जाएंगे तो 40 में से मिनिमम 30 सवाल दोस्तों आपको सिर्फ और सिर्फ GK KRAZE Application से मिल जाएंगे। इतने सारे कंटेंट वहाँ पे डाले गए हैं, बस उसको एक बार कंप्लीट करके दिखाइए मुझे। चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं, जरूर Download कर लीजिएगा, नहीं तो video देखने के बाद करिएगा। दोस्तों नेक्स्ट सवाल है, किस राज्य सरकार ने माई फैमिली माई रेस्पॉन्सिबिलिटी ये जो योजना है, ये जो अभियान है, इसको शुरुआत की है, किस राज्य सरकार ने? दोस्तों सही आंसर होगा महाराष्ट्र राज्य सरकार, इसका सही आंसर होगा। दोस्तों अगला महत्वपूर्ण सवाल है कि 2020 में जो आईपीएल का मैच हुआ उसमें कौन सा टीम जीता, जिस टीम जीता उस टीम के कैप्टन कौन थे? Who is the captain of winning team of IPL 2020? आप सभी लोगों को पता होगा मुंबई इंडियंस ने जीता है इस साल का आईपीएल और उसके कैप्टन कौन थे? रोहित शर्मा, याद रखिए। अगला सवाल देखते हैं दोस्तों, नेल्सन मंडेला पुरस्कार 2020 का ये किसने जीता, किसको दिया गया नेल्सन मंडेला पुरस्कार? एंड मोरिसाना कांटे, ओके, ये दोनों इसका सही आंसर हो जाएगा, नाम को ठीक से याद रखिए, ये आगे के एग्जाम में जरूर पूछा जाएगा। चलिए दोस्तों नेक्स्ट देखते हैं, रामविलास पासवान का निधन हो गया, वो एक कौन थे?
दोस्तों सही आंसर हो जाएगा वो एक राजनेता थे। ऑप्शन डी इसका सही आंसर होगा। और दोस्तों किस मंत्रालय के वो राजनेता थे? दोस्तों ये minister of consumer affair food and public distribution के मिनिस्टर थे। और दोस्तों अभी उनका निधन के बाद उस मंत्रालय किसे दिया गया है? पीयूष गोयल जी को दिया गया है। याद रखिएगा, आगे बढ़ते हैं। दोस्तों नेक्स्ट है जेसिंडा अर्डन, ये किस देश के वर्तमान प्रधानमंत्री हैं? जेसिंडा अर्डन। दोस्तों सही आंसर हो जाएगा न्यूजीलैंड के प्रधानमंत्री हैं। याद रखिए ऑप्शन डी सही आंसर होगा। दोस्तों नेक्स्ट सवाल है मोतियाबिंद ये एक बीमारी है, ये किस अंग से संबंधित है? दोस्तों सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, ये नेत्र से संबंधित है। ऑप्शन डी इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल देखते हैं दोस्तों, प्रथम एंटीबायोटिक्स कौन सा था? दुनिया का प्रथम एंटीबायोटिक कौन सा था? सही आंसर होगा दोस्तों option C penicillin. Option C सही आंसर होगा। अगला सवाल है दोस्तों, निम्न में से कौन सा जानवर अधिक गर्मी को सहन कर सकता है? निम्न में से कौन सा जानवर अधिक गर्मी को सहन कर सकता है? दोस्तों सही आंसर हो जाएगा बकरी। ऑप्शन बी इसका सही आंसर होगा बकरी। नेक्स्ट है दोस्तों, निम्न में से कौन वास्तविक मछली नहीं है? चलिए बताइए, इनमें से वास्तविक मछली कौन नहीं है? दोस्तों सही आंसर होगा सिल्वर फिश, ये एक वास्तविक मछली नहीं है। तो दोस्तों ये क्या है? ये एक दोस्तों कीड़ा है, यानी ये एक इंसेक्ट है। याद रखिए। नेक्स्ट सवाल देखते हैं। अगला सवाल है दोस्तों मिर्मिकोलॉजी। मिर्मिकोलॉजी में दोस्तों किसका अध्ययन किया जाता है? काफी महत्वपूर्ण सवाल है। सही आंसर होगा दोस्तों चींटियों का अध्ययन अध्ययन किया जाता है मिर्मिकोलॉजी में। यह आपका दोस्तों एनिमल किंगडम का टेक्सोनॉमी से सवाल है। तो द्विपदी नाम पद्धति का खोज किसने किए थे? दोस्तों सही आंसर होगा कार्ल लिनियस। इनको दोस्तों इसलिए टेक्सोनॉमी का जनक भी कहा जाता है। दोस्तों नेक्स्ट है वायुधारी अस्थियां ये किन में पाई जाती है? निम्न में से किसमें वायुधारी अस्थियां यानी दोस्तों होलो बोन्स ये दोस्तों किसमें पाई जाती है? पक्षियों में, इसलिए वो ठीक से उड़ सकते हैं। उनका हड्डी बहुत ही हल्का होता है और हड्डी का बीच में खाली रहता है जिसमें कि एयर भरा रहता है। वैसा नेक्स्ट है किस विटामिन की कमी से शिशुओं के हाथ पैरों की हड्डियां मुड़ जाती है? किस विटामिन की कमी से? विटामिन डी, विटामिन डी की कमी से होता है। और दोस्तों उस रोग का नाम क्या है? ओस्टियोमालेशिया। ओके, वो विटामिन डी की कमी से होता है। दोस्तों नेक्स्ट है निम्न में से कौन गर्म खून युक्त प्राणी है? यानी दोस्तों वार्म ब्लडेड एनिमल, निम्न में से कौन एक वार्म ब्लडेड एनिमल है? सही आंसर होगा दोस्तों व्हेल। ऑप्शन ए सही आंसर होगा। दोस्तों नेक्स्ट है भारत का सबसे बड़ा नमक उत्पादक राज्य कौन सा है? चलिए बताइए, काफी आसान सवाल है। सही आंसर होगा दोस्तों गुजरात। ऑप्शन बी इसका सही आंसर होगा। ये सबसे बड़ा नमक उत्पादक राज्य है। नेक्स्ट है दोस्तों अलमट्टी बांध ये किस नदी पर स्थित है? अलमट्टी बांध दोस्तों ये कृष्णा नदी पर स्थित है। ऑप्शन ए इसका सही आंसर होगा।
दोस्तों नेक्स्ट है, भारत की स्थलीय सीमा कितने देशों से लगती है? यानी दोस्तों जो भारत का बाउंड्री है वो कितने देशों के साथ साझा करता है? सही आंसर होगा दोस्तों सात देशों के साथ। ऑप्शन बी इसका सही आंसर होगा। और दोस्तों उनका नाम भी नोट डाउन कर लीजिए। पहला है China, Pakistan, Bhutan, Myanmar, Afghanistan, Nepal, Bangladesh. Okay, यहाँ पे बाउंड्री की बात किया गया है इसलिए। चलिए दोस्तों नेक्स्ट देखते हैं, मेघालय राज्य कब अस्तित्व में आया? मेघालय राज्य दोस्तों 1970 में अस्तित्व में आया। ऑप्शन ए इसका सही आंसर होगा। दोस्तों नेक्स्ट है, सलवाई की संधि ये किस युद्ध से संबंधित है? सलवाई की संधि। दोस्तों सही आंसर होगा प्रथम आंग्लो मराठा युद्ध। ऑप्शन बी इसका सही आंसर होगा। दोस्तों नेक्स्ट है, बंगाल का अंतिम स्वतंत्र नवाब किसे माना जाता है? बंगाल का अंतिम स्वतंत्र नवाब किसे माना जाता है? सही आंसर होगा दोस्तों सुजा उद्दौला। ऑप्शन डी इसका सही आंसर होगा। अगला सवाल देखते हैं, भारत का राष्ट्रगान पहली बार कब गाया गया था? दोस्तों सही आंसर होगा 1911 में। ये कलकत्ता सेशन में गाया गया था, याद रखिए भारत का राष्ट्रगान पहली बार। दोस्तों नेक्स्ट है, वेदों की ओर लोटो। ये दोस्तों ये जो नारा है ये किसने दिया था? दोस्तों सही आंसर होगा स्वामी दयानंद सरस्वती, ये नारा दिए थे। ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा। दोस्तों आप तो देख रहे होंगे कि इस बार का NTPC एग्जाम में आपके जीके हो गया, मैथ, रीजनिंग सभी का दोस्तों प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से मिनिमम थर्टी परसेंट सवाल रिपीट हो रहे हैं। इसलिए दोस्तों मैंने जीके का खास एक बहुत ही बड़ा pdf बना दिया है। पिछले तीन साल में जितने भी टीसीएस एग्जाम हुए थे लगभग 400 शिफ्ट का सिर्फ रेलवे का ऑफिशियल पेपर से दोस्तों मैंने सभी जीके क्वेश्चन को कंपाइल करके एक 8100 नाम से एक जीके का pdf बना दिया है, उसको जरूर Download कर लीजिएगा, जिसमें कि दोस्तों हम आपको इसी तरह का सवाल अभी जो हम डिस्कस करने वाले हैं उसी तरह का 8100 सवाल मिल जाएंगे। अगर आपके NTPC और ग्रुप डी एग्जाम के लिए टाइम है तो जरूर उसको बाय कर लीजिएगा, सिर्फ और सिर्फ चालीस रुपये में वो आपको मिल जाएगा। ओके, इतने सारे डाटा मोबाइल में दोस्तों आपका Download हो जाएगा और वहाँ से आप रोज 300-400 पेज पढ़ाई कर सकते हैं। चलिए दोस्तों नेक्स्ट सवाल देखते हैं। ये सारे के सारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन हैं। तो कोणार्क सूर्य मंदिर ये कहाँ स्थित है? सी आंसर हो जाएगा दोस्तों उड़ीसा में स्थित है। दोस्तों नेक्स्ट सवाल है, अमृतसर में प्रसिद्ध स्वर्ण मंदिर निम्नलिखित में से किस सिख गुरु द्वारा पूर्ण किया गया था? गुरु अर्जुन देव, सही आंसर हो जाएगा। अगला सवाल है दोस्तों, एटीएम एक गैस द्वारा प्रयोग लाए गए किसको मापने का एक इकाई है? दोस्तों एटीएम यानी एटमॉस्फेरिक प्रेशर, ये दबाव का एक इकाई है। ऑप्शन ए इसका सही आंसर होगा। दोस्तों नेक्स्ट है, कलमकारी चित्रकला ये किस राज्य का एक चित्रकला है? सही आंसर होगा दोस्तों आंध्र प्रदेश का। दोस्तों नेक्स्ट है, पानी को बनाने के लिए हाइड्रोजन के दो अणु और ऑक्सीजन के एक अणु मिलते हैं तो उसमें से क्या निकलता है? दोस्तों दो अणु निकलता है पानी का।
नर्मदा सागर परियोजना ये निम्नलिखित में से किस राज्य में स्थित है? मध्य प्रदेश में स्थित है नर्मदा सागर परियोजना। नेक्स्ट दोस्तों, सदाबहार शंकु वृक्ष यानी कोनिफर ट्री ये मुख्य रूप से किस बायोम में पाए जाते हैं? दोस्तों वन बायोम में पाए जाते हैं। भारत का पहला वाइसराय कौन थे? लॉर्ड कैनिंग थे। किस अधिनियम ने भारत में दोहरी सरकार को समाप्त कर दिया? भारत सरकार अधिनियम 1858। निम्नलिखित में से कौन सा तमिल साहित्य का महाकाव्य है? शिल्पदिकारम। ऑप्शन ए इसका सही आंसर होगा। भारत में ईस्ट इंडिया कंपनी को नियंत्रित और विनियमित करने के लिए ब्रिटिश सरकार को कौन सा अधिनियम लागू किया था? ब्रिटिश सरकार ने कौन सा नियम लागू किया था? सही आंसर होगा रेगुलेटिंग एक्ट 1773। दोस्तों नेक्स्ट सवाल है, पूर्व पश्चिम कॉरिडोर पोरबंदर को किससे जोड़ता है? सही आंसर होगा सिलचर को जोड़ता है। ऑप्शन डी इसका सही आंसर होगा। किस देश में 2022 का राष्ट्रमंडल खेलों का आयोजन किया जाएगा? इंग्लैंड का बर्मिंघम में। ओके, देखिए ये सवाल रिपीट हुआ है। दोस्तों नेक्स्ट है सप्त श्वेतांबर, ये दोस्तों किससे जुड़ा हुआ है? जैन धर्म से जुड़ा हुआ है। ऑप्शन बी इसका सही आंसर होगा। दोस्तों नेक्स्ट है वॉलीबॉल खेल में स्पाइक को किस नाम से जाना जाता है? सही आंसर होगा दोस्तों स्माश। ऑप्शन डी इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट है दोस्तों, किसे भारत की आजादी का पहला युद्ध कहा जाता है? सिपाही विद्रोह इसका सही आंसर होगा। दोस्तों नेक्स्ट सवाल है, दुनिया में चौथा सबसे बड़ा महाद्वीप कौन सा है? सही आंसर होगा दक्षिण अमेरिका, ये सबसे बड़ा चौथा नंबर का महाद्वीप है। ओके, पहला कौन सा है एशिया, दूसरा कौन सा है अफ्रीका, तीसरा कौन सा है अमेरिका। दोस्तों नेक्स्ट सवाल है, आयात पर लगे कर को, जो टैक्स लगता है आयात पर, उसको क्या कहते हैं? टैरिफ कहते हैं। दोस्तों नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सी दक्षिण अमेरिका की सबसे लंबी पर्वतीय श्रृंखला है? एंडीज पर्वत श्रृंखला। ऑप्शन सी सही आंसर होगा। दोस्तों नेक्स्ट है, अंतर्राष्ट्रीय पुनर्निर्माण और विकास बैंक को लोकप्रिय रूप से किस नाम से जाना जाता है? सही आंसर होगा विश्व बैंक नाम से जाना जाता है। अगला सवाल है, मंगल ग्रह में कितने प्राकृतिक उपग्रह हैं? दो उपग्रह हैं। नेक्स्ट है दोस्तों, जवाहरलाल नेहरू ये पोर्ट ट्रस्ट ये कहाँ स्थित है? दोस्तों मुंबई में स्थित है। ऑप्शन सी सही आंसर होगा। अगला सवाल है दोस्तों, किण्वन प्रक्रिया की खोज किसने की? सही आंसर होगा दोस्तों लुई पाश्चर ने की। ऑप्शन डी सही आंसर होगा इसका। दोस्तों नेक्स्ट है, किस वर्ष में आधुनिक ओलंपिक खेलों में जिम्नास्टिक को शामिल किया गया था? 1896 सही आंसर होगा। दोस्तों नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा कार्य वाणिज्यिक बैंकों के मुख्य कार्यों के अंतर्गत आता है? जमा स्वीकार करना। ऑप्शन डी सही आंसर होगा इसका। निम्नलिखित में से कौन सी सबसे पुरानी शास्त्रीय नृत्य है, नृत्य शैली है? सही आंसर होगा ऑप्शन बी भरतनाट्यम।
नेक्स्ट है, शहद के एक इकाई क्षेत्रफल पर कार्यरत बल को क्या कहा जाता है? दबाव कहा जाता है। दोस्तों नेक्स्ट है, क्षेत्रफल के मामले में कौन सा दुनिया का सबसे बड़ा देश है? रसिया। ऑप्शन सी से आंसर होगा। जल निकायों में मेंढकों द्वारा थायरोक्सिन हार्मोन के उत्पादन के लिए निम्नलिखित में से किसकी आवश्यकता होती है? आयोडीन की आवश्यकता होती है। ओके, मेंढकों द्वारा थायरोक्सिन हार्मोन का उत्पादन के लिए। नेक्स्ट है, भारत में बायोस्फीयर रिजर्व ये निम्नलिखित में से कौन सा है? सुंदरबन। ऑप्शन बी से आंसर होगा। ये एक बायोस्फीयर रिजर्व है इंडिया का। क्रिकेट में L B W, L B W का फुल फॉर्म क्या होता है? Leg before wicket. वियतनाम का राजधानी क्या है? हनोई से आंसर होगा, वियतनाम का राजधानी है। दोस्तों नेक्स्ट सवाल है, दुनिया में चौथा सबसे बड़ा महाद्वीप कौन सा है? आप लोगों को पता होगा, पहला है एशिया, दूसरा में आता है अफ्रीका और तीसरे पोजीशन में है उत्तरी अमेरिका, तो चौथा में है दोस्तों आपका दक्षिण अमेरिका। नेक्स्ट है दोस्तों, बंगाल के पहले गवर्नर जनरल के रूप में किसे नियुक्त किया गया था? पहला गवर्नर जनरल बंगाल के, सी आंसर होगा वारेन हेस्टिंग्स, ऑप्शन बी सी आंसर होगा। नेक्स्ट है दोस्तों, प्रत्येक संसदीय बैठक का पहला घंटा निम्नलिखित में से किसके लिए रखा जाता है? सी आंसर होगा प्रश्नकाल के लिए, ऑप्शन बी सी आंसर होगा। अगला सवाल है दोस्तों, 1765 से पहले ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के पास एकमात्र कौन सा अधिकार था? व्यापार का एकमात्र अधिकार। भारत का संविधान कब लागू हुआ? 26 जनवरी 1950 से। केंद्रीय लोकसेवा आयोग की स्थापना कब हुआ था? 1926 से। ऑप्शन ए से आंसर होगा। दोस्तों नेक्स्ट है, गेलोरा बुंग कर्णो स्टेडियम ये किस देश में स्थित है? जीबीके इसको कहा जाता है। जीबीके स्टेडियम दोस्तों कहाँ स्थित है? इंडोनेशिया में स्थित है। दोस्तों नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा एक लोक-, लोकप्रिय पॉलिस्टर है जिसका बोतल और बर्तन बनाने के लिए इस्तेमाल किया जाता है? पॉलीएथिलीन टेरेफ्थेलेट, ऑप्शन डी से आंसर होगा। दोस्तों नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किसको सार्वजनिक सामान यानी पब्लिक गुड्स कहा जाता है? राष्ट्रीय रक्षा को, ऑप्शन डी इसका सही आंसर होगा। किस वर्ष में पीट का भारत अधिनियम पारित किया गया था? पिट्स इंडिया एक्ट कब पारित किया गया था? सी आंसर होगा 1786, ऑप्शन ए। निम्नलिखित में से किस लिपि में पंजाबी भाषा लिखी जाती है? गुरुमुखी लिपि, ऑप्शन ए इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट दोस्तों, कालबेलिया ये किस राज्य से यूनेस्को की अमूर्त सांस्कृतिक विरासत है? सही आंसर होगा दोस्तों राजस्थान, ऑप्शन डी।
दोस्तों नेक्स्ट, निम्नलिखित मुगलों शासकों में से किसने दीनपनाह नामक शहर की नींव रखी लेकिन वह इसे पूरा नहीं कर सका? हुमायूं इसका सही आंसर होगा। और दोस्तों इस शिफ्ट का आखिरी सवाल है, हड़प्पा वासियों द्वारा निम्नलिखित में से किस भवन निर्माण सामग्री का उपयोग किया गया था? तप्त मिट्टी की ईंटें, ऑप्शन सी इसका सही आंसर होगा। दोस्तों अब आपको क्या करना है, इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है हमारा GK KRAZE Application का, उसको क्लिक करके डाउनलोड कर लीजिए, नहीं तो आप प्ले स्टोर से भी डाउनलोड कर सकते हैं। और दोस्तों उसके बाद वहाँ पे बहुत सारे मॉक टेस्ट दिए गए हैं, करेंट अफेयर के pdf हैं, साथ साथ दोस्तों फ्रीली आपको साइंस के बहुत सारे नोट्स मिल जाएंगे टू द पॉइंट। जिस जिस टॉपिक से सवाल पूछे जा रहे हैं सिर्फ उसी टॉपिक से ही वहां पे मिलेंगे। दोस्तों GK KRAZE Application से सारे शिफ्ट में 10 या 20, 10 से 20 सवाल पूछे जा रहे हैं, पूरा डायरेक्ट पूछे जा रहे हैं। अगर इनडायरेक्ट बताऊं तो 30 सवाल के आसपास ही पूछे जा रहे हैं। इसलिए जरूर डाउनलोड करें हमारा GK KRAZE Application अभी तुरंत। फिर मिलेंगे नेक्स्ट video में, धन्यवाद।